नमस्कार, EXCELLENCE LEARNERS के ऑनलाइन इंग्लिश क्लासरूम में आप सभी का स्वागत है। और आज इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं Alfred Lord Tennyson की लिखी गई एक बहुत ही famous poem break break break. Students, यह Alfred Lord Tennyson की लिखी गई फर्स्ट एलिजी है। Do you know about elegy? अच्छा, चलिए बताता हूं। एलिजी एक दुखांत कविता होती है जिसे हिंदी में हम विरह गान कह सकते हैं। एक दुख की, एक आंसू भरी कविता है Alfred Lord Tennyson की। Actually students, you know this poem was written during 1833 to 1834। 1833 से 1834 के बीच में यह कविता लिखी गई थी और यह वही समय था जब Alfred Lord Tennyson का फ्रेंड जिसका नाम Hallam था, उनका डेथ हो गया था। He was passed away in very tender age. You know that time he was only of 25 years of age. और बड़ी बात तो यह थी कि Hallam से Alfred Lord Tennyson की बहन की एंगेजमेंट फिक्स हो चुकी थी। He was not only his friend now but his relatives. So जब उनकी मौत हुई, वो जब तो टेनिसन अंदर से टूट चुके थे, बड़ा ही दुख लग रहा था उनको, और उस समय यह कविता लिखी गई। हालांकि इस कविता का जो प्रकाशन हुआ, मतलब पब्लिश किया गया, इट वाज ईयर 1842, 1842 में इस कविता को प्रकाशित किया गया। स्टूडेंट, इस कविता में चार स्टेंजास हैं, राइट? और राइमिंग स्कीम अगर इस, इस पोएम का अगर आप देखेंगे तो राइमिंग स्कीम है इसका ए बी सी बी। हर एक स्टेंजा में सेकेंड लाइन फोर्थ लाइन के साथ राइम्स करता है, राइट? तो यह बड़ी ही एक फेमस कविता रही है। आज इसी की व्याख्या करूंगा मैं आप लोगों के सामने, line by line, word by word, figure speech वगैरह जो कुछ भी इसमें यूज हुआ है सभी की व्याख्या इसमें की जाएगी। तो मैं जब तक इस कविता की व्याख्या आप लोगों के सामने शुरू करूं, मेरा रिक्वेस्ट है अन्य दिनों की तरह आज भी जो मेरे इस चैनल पर अभी अभी न्यू हैं या जिन्होंने अब तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो please go ahead and subscribe the channel right now. And this particular time when you are subscribing, never ever forget to hit on this bell icon, right? तो चलिए आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं अभी का अभी आप लोगों के सामने इस पोएम की लाइन बाय लाइन व्याख्या करता हूं, ठीक है?
So now, without making any delay, let's start the explanation of this poem. Break, break, break. यही है Alfred Lord Tennyson इस पोएम के composer, right? So break, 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 O thy cold grey stones, O sea, and I would that my tongue could utter thy, the thoughts that arise in me. It is the very first stanza of this poem. Poet ने शुरू किया है Break, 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 तीन लेटर्स का लगातार यूज किया है। अगर फिगर ऑफ स्पीच की बात करूं तो यह क्या है? पैलिलोजिया है। यह पैलिलोजिया में पोएट क्या करता है, किसी भी बात को इंफेटिकली कहने के लिए कई बार रिपीट करता है। So it is it is palilogia, right? और क्या कह रहा है? On thy cold grey stone O sea, समुद्र को कह रहा है कि हे समुद्र, तुम जो सी के, तुम्हारी जो वेव है वह टकरा जो रही है स्टोन से, आज स्टोन को तोड़ डालो, right? Actually students, when the poet was in church, जहां की बरीड किया गया था, दफनाया गया था इनका जो फ्रेंड था Hallam को, वह चर्च थी समुद्र के ठीक पास में। तो अपने फ्रेंड के चर्च के ग्रेव के पास वे खड़े हैं, समुद्र को देख रहे हैं और कह रहे हैं समुद्र को कि a sea wave, please break down this stone. क्योंकि अपने आप को समुद्र के साथ ही, सी वेव के साथ ये कंपेयर कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं, देखिए अगले लाइन में पोएट बोल रहे हैं, and I would that my tongue could utter the thought that are arise in me. कहता है जिस तरह से कि समुद्र या सी वेव अपनी बात को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है क्योंकि उसे रोक लेती है कौन, स्टोन रोक लेती है। सिमिलरली पोएट के अंदर जो pain wave, the wave of pain due to the demise of his beloved friend, उनके फ्रेंड के मरने के कारण उनके अंदर जो एक तूफान उठा हुआ है, दर्द का जो तूफान उठ रहा है, वह शब्द वह बाहर नहीं निकल पा रहा है ड्यू टू टंग टाई। क्या बोल रहे हैं उनके, वे उस दुख को बता नहीं पा रहे हैं। He is feeling that he has no tongue right now, so he says, O sea, please break down this stone, because I do understand I am not able here right now to break my tongue tie, so I am not really in such a position to express the feeling of pain which are arising within my heart, right? Figure of speech की बात अगर इसमें हम, हम करें तो फर्स्ट लाइन में ही पैलिलोजिया का यूज किया है और देखिए फिर ओ सी यूज करके पोएट ने यहाँ पर एपोस्ट्रॉफी का यूज किया, right? Fantastic. Let's move to the next stanza. Oh, well for the fisherman's boy that he shot with his sister at play. Oh, well for the sailor lad that he sings in his boat on the way. Poet क्या बोल रहा है? चारों ओर देख रहा है। पोएट अंदर से दुखी है, बट उसके अराउंड कहीं भी दुख दिखाई नहीं पड़ रहा है। क्या बोल रहा है? ओ well for the fisherman's boy. यहाँ पर जो समुद्र में मछुआरे हैं, क्योंकि पोएट एकदम समुद्र के पास खड़ा है और जो चर्च, वह जो ग्रेवयार्ड है जहाँ पर कि दफनाया गया है उसके फ्रेंड Hallam को, वो जस्ट अपोजिट है, अ, सी का। तो वो वहीं का वर्णन कर रहा है। वह क्या बोल रहा है? ओ well, oh well for the fisherman's boy. यहाँ पर जो मछुआरे हैं उसके बेटा तो, उसका तो बच्चा बड़ा खुश है। क्यों? क्योंकि that he shouts with his sisters at play, अपनी बहन के साथ खेल रहा है और अपना खुशियाँ जो है वह एक्सप्रेस कर रहा है चिल्ला चिल्ला कर। Oh well for the sailor lad that he sings in the boat on the way. और दूसरी ओर वहाँ पर सेलर भी हैं, मछुआरे हैं, नाव चलाने वाले हैं, वे भी अपनी खुशियाँ जाहिर कर रहे हैं। They have no issue, they are really in happiness. Poet को यहाँ पर कंट्रास्ट दिखाई पड़ रहा है। He is feeling much and more pain, but on the other hand the entire situation, entire atmosphere is full with happiness. तो एक प्रकार से ईर्ष्या हो रही है पोएट को यहाँ पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टेंजा में देखते हैं फिर क्या पोएट बोल रहे हैं। And the stately ships go on to their haven under the hill, but oh for the touch of vanished hand and he sh- and the sound of voice that is still. And the stately ship समुद्र किनारे में है, तो वह समुद्र में तो शिप आते ही जाते रहते हैं for carrying some materials and people. तो स्टेटली मतलब होता है बड़ा ही भव्य, आकर्षक, बड़ा सुंदर। तो वहाँ पर स्टेटली शिप है जो जा रहा है कहाँ? To their haven under the hill. Hilly इलाका है वह जहाँ पर कि समुद्र के आसपास पहाड़ भी हैं, इसलिए पोएट क्या कह रहा है कि शिप जा रहा है हिल के पास, मालूम पड़ रहा है वह हेवन में जा रहा है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक मेटाफोर का भी यूज है, क्योंकि उसके फ्रेंड की डेथ हुई है। So poet thinks that definitely his friend, the soul of his friend has gone to the heaven to God almighty for the ultimate rest. तो क्या बोल रहा है कि यहाँ पर समुद्र में, में जहाज जा रही हैं हिल के तरफ, मालूम पड़ रहा है हेवन में जा रही है, स्वर्ग में जा रही है। लेकिन but oh for the touch of vanished hand and the sound of voice that is still. लेकिन वैनिश मतलब विलीन हो जाना, वह हाथ, वह दोस्त का हाथ जो कभी मेरे ऊपर पड़ता था, वह दोस्त का हाथ जिसे मैं, मैं पकड़ कर अपने आप को सिक्योर महसूस करता था, इट हैज़ वैनिश्ड, वो समाप्त हो चुका है, वो दिखाई नहीं पड़ रहा है, विलीन हो गया है। And the sound of voice that is still, लेकिन उसकी आवाज़ अभी भी उसके अंदर गूंज रही है, वो महसूस कर रहा है उसको, राइट। फिर in the last stanza, break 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 the foot of the crag O sea, क्या बोल रहा है poet? Break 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 the foot of crag, right. फिर से पोएट कुछ टूटने की, कुछ तोड़ने की बात कर रहा है, है ना। Uh, at the tender grace of day that is dead, but the tender grace of day that is dead. Tender मतलब अच्छा, है ना, जो अच्छा दिन था उसका वह क्या हो गया, वह तो खत्म हो गया। पोएट बोल रहा है जो उसके लिए शुभ दिन था, जो अच्छे दिन उसने अपने फ्रेंड के साथ बिताए थे, वह दिन समाप्त हो चुका है, अब वह दिन नहीं है, right. Will never come back to me, और जो दिन बीत गया ना वो फिर वापस भी नहीं आएगा, ऐसा पोएट बोल रहा है, right. So student, this is all about the poem. Poem में बड़ा दुख के साथ अपने अंदर की जो पीड़ा है वह बताया है पोएट ने, और बार-बार कह रहे हैं, अपनी तुलना समुद्र की उस लहरों से कर रहे हैं जो आती तो है बड़ी बेग से, लेकिन चट्टान पर टकरा कर रुक जाती है। शायद वह अपने अंदर की जो तूफान है उसे नहीं व्यक्त कर पाती। सिमिलरली आज पोएट के अंदर भी एक दर्द का तूफान मचला हुआ है, लेकिन उनकी जिह्वा, उनका टंग साथ नहीं दे रहा है। Tongue is not going to help the poet to express the feeling, the express the pain that is running within the heart of the poem, right? So student, that's all about this the poem. Now, अगर आपको यह पोएट्री अच्छी लगी हो तो चलिए सब्सक्राइब कर दीजिए ना, और सब्सक्राइब करने के वक्त इस बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देंगे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बार कुछ नई पाठ्यक्रम के साथ, कुछ नए एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।